वेल्कम टू माइस सिंप्लिफाइड वेदिक अस्ट्रोजी चैनल आज के इस वीडियो में संग 16 दिसंबर 2022 में सच्टेरियस साइन में प्रवेश करने वाले हैं यानि गोचर करने वाले हैं तो मैंने इस वीडियो में आप सभी राशिय लगना वालों के लिए क्या-क्या ये ट्रांजिट क्या के रेजल्ट आप लोगों के लिए लेके आएगा इसके विश्वय में मैं आज प्रेडिक्शन देने वाली हूं तो अगर आप लोग मेरे चैनल पर कोई भी नए वीवर्स हैं अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब करके रखिए और नोटिफिकेशन सब्सक्राइब के लिए अपने अपने राशी अनलगना के हिसाब से जो भी प्रेडिक्शन आपको देखने चाहिए वो देख लीजे टाम स्ट्रेंप कमें सेक्शन में हैं तो चलिए सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं एरीज यानि मेश राशियान लगना वालों के लिए तो आप लोगों के लिए सन आपका फिफ्थ हाउस को रूल करता है और वो आपके नाइन्थ हाउस में प्रवेश्च करने वाल है तो क्यूंकि द सन आपके नाएन्थ हॉस पर यानि सखेटियर साइन में आपके अ बैड़ disciples में है आपके लिए तो इन दोणों के लिए ही आपके लिए और आपके बच्चे के लिए और आपके बच्चे के लिए टाइम बहुत अच्छा है अगर आप लोगnhा लेश्व करना चाहते हैं और यह ताइम आप लोग के लिए बहुत ही अच्छा है कोई भी रिलिजियोस ट्टिज के लिए कोई भी रिलिजियोस अक्टिविटी के लिए इस वर उट आप लोग एक जगह से दूसरी जगह पर पिल्ग्रिमेज के लिए ट्रावेल करना चाते है रहा Job higher education के लिए किसी और state में आप लोग travel करना चाहते हैं किसी और country में अगर आप लोग traveling करना चाहते हैं तो यह time अच्छा है अगर आपका current महादाशा लॉड and अंतरदशा लॉड अगर indication दे रहा है तो most definitely आप लोग किसी और किसी long distance place में आप traveling कर सकते हैं I do not think कि other other country होगा क्योंकि उसके लिए पाइसी साइन का involvement होना जरूरी है and 12th house का involvement होना जरूरी है okay otherwise यह time बहुत यादा अच्छा है आप लोग के लिए अपने आपको spiritually progress करवाने के लिए and सबसे बड़ी बात है कि अगर आपका father अभी भी आप जिन्दा है या फिर अगर आपका कोई भी mentor है तो वो लोग भी किसी long distance place में pilgrimage के लिए traveling कर सकते हैं उनके साथ आपका जो रिष्टा है वो बहुत ही उसके अंदर एक transformation आएगा अब ही अगर आप लोग देखें तो मार्स जो है वो sign of Taurus पे है और रेक्रोगेशन पे है तो ओविएसली मार्स का जो 8th aspect है वो आपके 9th house पे है तो इसी वज़े से जो भी आपके spiritual belief system है जो भी आपके father के साथ है या फिर अगर आपका अगर कोई भी guru या फिर mentor है तो उनके साथ जो भी रिष्टा है उसमें एक positive या फिर negative transformation आसकता है अब मैं negative इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि आपका 9th house सच में बहुत यादा damage होता है तो मुझे वो नहीं पता है वो आपके horoscope के उपर depend गड़ता है तो based on कि आपका horoscope क्या indication दे रहा है उ इसमें कोई ना कोई transformation ज़रूर होगा तो आपको यह वीडियो अच्छा लगा है अगर वीडियो अच्छा लगा तो पीस वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू सो मच पर वाचिक माई वीडियो टॉडस राशी यानी व्रिशब राशी अन लगना पर सकता है ओके एंड आपके मां को भी सदेनली किसी लॉंग डिस्टेंस प्रेस पर ट्रांसिट करना पर सकता है इस वक्त अपने मां के हेल्थ के तरफ या फिर फैमिली मेंबर्स के तरफ बहुत यादा ध्यान रखिए क्योंकि एइथ हाउस जो है वह हमारे सदेन आप लोगों के साथ आपके मां के रिष्टे में या फिर आप लोगों का जो भी आपके फैमिली मेंबर्स का जो रिष्टा है उसमें सदेन अपसेंड डाउंस इस वक्त आ सकता है क्योंकि सैजिटेरियस एक ओरिजिनली 9000 को रूल करता है और वह लॉंग डिस्टेंस ट्रा अगर इंडिकेशन दे रहे हैं तो मोस्टेफिनेटली इस वक्त आपको सदेनली कोई स्पिरिच्वल गुरु मिल सकता है कोई ऐसा गुरु जो आपको आपके लाइफ को बहुत ही अच्छी तरह किसे ट्रांसफॉर्म कर सकता है क्योंकि ओडिजिनल एइथ हाउस जो है वो वाला ही हाउस है ओके तो आई रिली होप कि ये वीडियो आप लोग अच्छा लगा है अगर वीडियो अच्छा लगा है तो पीस वीडियो को लाइक स्ट्राइब कीजिए थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग माई वीडियो तो मिथून यानी जेमिना राशियन लगना वालो है नए तो आप लोग स्पोर्स में है तो किसी कोई competition है sports के रिगारडिंग तो ऐसे किसी चीज के लिए आपको किसी लॉंग डिस्टेंस प्लेश पर ट्राविलिंग करना पड़ सकता है साथ ही में इस वक्यूद का फॉर्ड हाउस लौट जो की ओरजिनली जो कि आपके होरस्कोप में सन द्वारा रूल्ड होता है और सन एक बहुत ही शाइनी ब्राइट एक प्लानेट है वो आपके सेवेंथ हाउस आप पार्टनर्शिप पे है और और अल्रेडी मर्क्यूरी और वीनस भी थर्ड और फिफ्ट ऑफ डिसमबर 2022 में अल्रेडी साइन अफ सेजिटे में है नै तो अगर आप लोग अगर मैरेड भी है तो आप लोग देखेंगे कि आपके एक्जिस्टिंग पार्टनर्शिप में या फिर एक्जिस्टिंग रिलेशन्शिप में जो कम्यूकेशन है वो उसमें बहुत ज़्यादा इंप्रूब्मेंट इस वक्त आ सकता है येस थोड़ा सा अप लोगों को ख्याल रखना पड़ेगा क्योंकि मार्स का 8th aspect आपके 7th house पर है तो कुछ ना कुछ ट्रांस्फोरमेशन भी हो सकता है अगर आपको वीडियो अच्छा लगाए तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए कमेंट करके बताइए थैंक्यू सो मच करकत राश्यान लगना वालों के लिए सन आपके 2nd house को रूल करता है और वो आपके 6th house पर आ रहे हैं तो most definitely आप इस वक्त आपके family members के साथ आपके communication में कुछ ना कुछ प्रॉब्लेम हो सकता है जिसके वैसे आपके family members के साथ कुछ ना कुछ area of life में तो इस वक्त सान आपके enemy को defeat करने में आपको आपके enemy को burnt out करने में आपको बहुत ज़्यादा इस वक्त करेंगे अगर आपने बहुत सारा तो हमारे food habits को represent करता है और 6,000 हमारे health disease and health को represent करता है तो अगर आप लोगों अपने health के तरफ अगर आपने food consumption के ऊपर आप लोगों ने ख्याल नहीं रखा तो इस वक्त health issues हो सकते स्पेशली कोई पेट में कोई health issue हो सकता है ना तो heart related कोई health issue हो सकता है कोई भी हो I really hope कि आप लोगों को कोई problem ना हो बट यह truly depend करेगा कि आपका horoscope कैसा है और आपका करेंट महादर्शा लॉड एंद अंतरदर्शा लॉड क्या इंडिकेशन दे रहे हैं ओके अधर कि क्योंकि जब आपका first house लॉड आपका लगना लॉड आपके fifth house पे आते तो यह बहुत ही अच्छा होगा है अगर आप लोग एडुकेशनल फिल्ड में है अगर आप लोग कोई भी क्रियेटिव फिल्ड में है अगर आप लोग को अपने आपको एक्स्प्रेस करने की 2022 में Mercury and 5th of December 2022 में Venus भी Sagittarius sign में गोचर कर चुके है तो Sun, Mercury and Venus का यह जो combination इस वक बनेगा from 16th of December 2022 तिल the end of December 2022 तो यह एक बहुत ही एक अच्छा creative combination होड़ा है आपके fifth house पे तो कोई भी creative अगर फिल्ड में है आप लोग तो इस वक आपके creativity में आपके writing skill में आपके overall जो भी creative awareness है आपके अंदर उसमें बहुत ज़्यादे improvement आएगा खास करके अगर आप लोग educational field में है अगर आप लोग किसी कोई आप लोग निर्देशक है film directors है तो यह वक्त आप लोग के लिए बहुत ही अच्छा है बहुत ही अधा creative aspect आपके दिमाग में आएगा साथ ही में अगर आप लोग education में भी है तो वो बहुत ही अच्छा time है इस वक्त साथ ही में अगर आपके बच्चे भी अगर educational field में है तो उनके लिए भी अच्छा time है हो सकता है अगर उनके current महादशा लॉड अंदरदशा लॉड में अगर यह indication है कि वो लोग किसी long distance place में traveling कर सकते हैं अपने education के लिए तो वो लोग most definitely इस वक जा सकते हैं overall यह time अगर आप लोग stock market में इंवेस्ट करते हैं अगर आप लोग का कोई भी business है खास करके अगर आप लोग stock market में इंवेस्ट करते हैं bitcoin पे या फिर कोई भी ऐसे share market पे इंवेस्ट करते हैं तो यह time आप ल आप लोग का चार्ट कैसा है आपका महादर्शा लॉड एंद अंतरदर्शा लॉड क्या indication दे रहे हैं तो most definitely कोई भी प्रकाल का investment करने से पहले प्लीज प्रोपर जान करे लिजिया अगर मैं प्लानेटरी एनर्जी के बारे में बात करू तो यह positive timing है आप लोग के लिए बह आपका 12,000 लॉड आपके 4th house of Sagittarius में आ रहे हैं तो इस वक्त क्यूंकि देखिए 4th house भी एक बहुत ही spiritual house है वो एक मोक्षा हाउस है और 12th house भी आपका मोक्षा हाउस है तो क्यूंकि एक मोक्षा हाउस लॉड दूसरे मोक्षा हाउस में आ रहे हैं तो most definitely इस वक्त आपके ल दिमाग में वो सोच में वो स्थिंकिंग में बहुत ही जादा एक ट्रांस्फोर्मेशन इस वक्त आएगा for the betterment ओके तो इस वक्त आप लोग क्या करेंगे थोड़ा आइसोलेट रहने की कोशिश करेंगे थोड़ा spiritually अपने आपको इनक्लाइन करेंगे थोड़ा आपने आप अच्छा है कि क्योंकि कभी कभी ऐसा होता है कि अगर कोई भी transit खुद में से कोई result नहीं दे पाता है वो हमेशा डिपेंड करता है कि आपका करिंट महा दर्शा लॉड अंदर दर्शा लॉड एन आपका होरोस्कोप कैसा है इस वीडियो में मैं सिर्फ प्लैनेटरी एनरज अच्छा हो सकता है क्योंकि नैच्रली संजो है वो आपके फादर को रिप्रेजन गड़ता है और अपको बहुत यादा स्पिरिच्वल कोई भी गाइडेंस मिल सकता है जो आपके लिए बहुत यादा महतवपूर्ण होगा जो आपके लाइफ को एक नया दिशा दिखा सकत है तो transformation mostly अच्छा होने के चांसे से और ये भी हो सकता है कि for example कि अगर आप लोग किसी बाहर पे रहते हो किसी बाहर किसी और स्टेट में और और कंट्री में रहते हो तो based on कि अगर आपका particular महाधाशा लौड अगर इंडिकेशन दे रहा है तो most definitely आप अपने होम लैंड में इस बाहर से कोई इंसान आपके घर में आ सकता है एंड आपके हो में कुछ दिनों के लिए विजिट कर सकता है ओवरल ये टाइम में आप लोग बहुत यादा सोशलाइज करना आप पसंद नहीं करोगे इस वक्त आप अपने अंदर आपने फैमिली के साथ ज थर्ड हाउस प्यारे तो मोस्ट डेफिनेटली इस वक्त आप लोगो को बहुत यादा कुछ भी हासिल करने के लिए बहुत यादा आपको एफर्ट डालना पड़ेगा सबसे पहले बीना एफर्ट बीना कम्यूनिकेशन के आप लोगो कुछ नहीं मिलेगा इस वक्त अगर या फिर चोटा भाई या फिर अगर कोई बहन है तो इन लोगों को भी किसी लॉंग डिस्टेंस या फिर शॉट डिस्टेंस प्रेस में ट्रावेलिंग करना पर सकता है पर इससे गेंस एन अचीवेंट भी मिलेंगे इस वक्त आपका कम्यूनिकेशन बहुत यादा क्योंकि यह योगा ऐसा बन रहा है तो अब अब्विस्ली मर्कूरी एंड वीनस भी आपके थर्ड हाउस में इस वक्त ट्रांजिट कर रहे हैं मैंने उसके लिए भी वीडियो बना दिया है अगर नहीं देखा है तो प्रेडिक्शन का जो भी लिंक है वीडियो इस वीडिय है तो एक अब्रेशन करता है तो एक प्रेड़ी व्यडियो आश्री बन रहा है नासी आपके सथर्ड हैस युए मार्स का 8th aspect वहाँ पर रहा है and sign of Sagittarius जो है वह बहुत ही एक higher learning, higher philosophy वाला sign है तो इस वक्त most definitely कुछ न कुछ हो सकता है via traveling इस वक्त आप किसी guru-like या फिर mentor-like इंसान से आप लोग मीट कर सकते हो जिन से communicate करने के बाद आपकी communication style में improvement आएगा अगर दूसरी time पर ऐसा था कि आप लोग को थोड़ा normal चीजों के बारे में gossip करना पसंथा तो इस वक्त आप लोग gossip बिल्कुल भी नहीं करेंगे हो सकते हैं कि आप लोग बहुत एदा spiritual चीजों के उपर या फिर कैसे आप लोग कुछ नया skill सीख सकते हो जो आपके लिए बहतर होगा जो आपको betterment देगा आपके life में ऐसे चीजों के उपर आप लोग discuss जादा करेंगे तो overall ये time अच्छा है अगर आप लोग अपने communication के उपर ध्यान नहीं देंगे तो ये time बुरा होगा क्योंकि मार्स का जो भी aspect जो है वो बहुत यादा harsh aspect भी हो सकता है तो अपने क्योंकि आपका third house इस पर बहुत यादा dominating हो रहा है तो अगर आप लोग किसी ऐसे field में है for example कि आप लोग like reciting करते हो आप लोग news reporter हो या फिर आप लोग journalism पे हो जहापे आपको communication जादा करना पड़ता है तो यहाँ पर आपको communication आप क्या कर रहे हो उसको पर आपको बहुत यादा ध्यान देना पड़ेगा otherwise problem हो सकता है else आपके communication style में बहुत यादा improvement आएगा बहुत यादा creatively आप अपने आपको express करने लगेंगे यह चीज आप लोग देखेंगे तो overall यह टाइम अच्छा ही होना चाहिए बट यह भी depend करेगा कि आपका current महादशा लौड and अंतरदशा लौड क्या indication दे रहे हैं होफुली आपके लिए बहुत ही एक अच्छा टाइम हुई है अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजे शेर कीजे कामेंट करके बताइए अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कीजे थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग फ्ली थूएरक अपने गनिकेशन के थूएप बात के छूटू आप लोग बहुत इच्छा गेंट आं है अको मिल सकता है क्या होके खास करके जो भी आपलोग को अभी आप नोज योगा सता है यहां पर एक चीज़ होगा कि क्योंकि मार्स का एइट ऐस्पेक्ट आपके सेकेंड हाउस में है वहाँ पर सन है मर्कुरी है वीनस है क्योंकि मर्कुरी एंड वीनस भी थर्ड और फिफ्ट ऑफ डिसमबर 2022 में अल्रेडी साइन अफ सेजटेरियस में ट्रांजिट कर चुके है मैंने उसके लिए भी अलग से प्रेडिक्शन वीडियो बना दिया है वीडियो का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोग चेक कर लिजेगा तो इस वक्त आपके कम्यूनिकेशन थोड़ा बहुत हार्श भी हो सकता है अपने फैमिली के अंदर वर्क करने की एक्यूमिलेशन आफ वेल्स जादा होड़ा है तो इस वक्त आपके इगो में एक राइस होगा जिसके वाइसे वीडिन दा फैमिली आप लोग थोड़ा डॉमिनेटिंग ली बात करने की कोशिश करेंगे तो होम लाइफ के अंदर थोड़ा बहुत इस्वो सकता है तो प्लीज मेक शिर कि आप लोग अपने वर्क स्पेस में जैसे अच्छे से बात कर रहे हैं क्रियेटिवली बात कर रहे हैं वैसे ही आप लोग अपने खुद के डेली जो होम लाइफ है अपने फैमिली के अंदर भी अच्छे से बात कीजे यहाँ पे आप लोग करेगा कि आपका करेंट महाधाशा लॉड एंद अंतरद्रशा लॉड क्या इंडिकेशन दे रहे है उसके उपर यह डिपेंड करेगा थोड़ा बाथ तो आपको यह वीडियो अच्छा लगा है अगर वीडियो अच्छा लगाए तो प्रीज वीडियो को लाइक शेर और सब् आपके अच्छा योगा बन रहा है अगर आप लोग ऐसा कोई काम करते हैं जो कि एडवाइजिंग काउंसिलिंग गाइडिंग इन सभी चीजों के साथ कनेक्टेड है तो आप लोगों को बहुत ही अच्छा गेंस अचीवमेंट इसवक्त मिलेंगे यह टाइम बोथ आपका एडुकेशन के लिए तो अच्छा है ही और आप लोग फिरिच्वेल ही अपने आपको आगे बढ़ाना चाहते हैं आप लोगों को अगर अपने डिलीजियस चीजों के ऊपर ध्यान देना है अपने बिलीजियस शिस्टेम के तरफ ध्यान देना है आपको अपने कोई-टी या फिर कोई भी religious activity अगर आपको करना है तो ये टाइम आप लोग के लिए बहुत ही अच्छा है, आप लोग हो सकता है कि depending upon कि आपका current महादाशा लॉड एंड अंत्रदशा लॉड क्या इंडिकेशन दे रहा है, उसको पर depend करके आप लोग pilgrimage के लिए किसी long distance place पर traveling भी कर सकते ह एडुकेशन के लिए किसी long distance place पर traveling कर सकते हो, या फिर अगर आप लोग counseling, guiding, advising ऐसे किसी work field में अगर आप लोग काम करते हो, तो teaching भी है, अगर इन सभी area में अगर आप लोग काम करते हो, तो most definitely आप किसी long distance place पर traveling इस वक्त कर सकते हो, साथ ही में इस वक्त हो सकता है कि जब आ तो उस दौरान किसी guru या mentor के साथ आप लोग का communication हो सकता है, कोई guru आपके life में आ सकता है, पर वो depend करेगा कि आपका horoscope कैसा है, and आपका current महादाशा Lord and अंतरदाशा Lord क्या indication दे रहे हैं, उसको पर depend करेगा, तो overall हो सकता है, एक और चीज हो सकता है, क्योंकि 9th house आपके father को represent कर आपका कोई child है, तो वो लोग भी किसी long distance space में movement कर सकते हैं, depending upon their own chart and their own महादाशा and अंतरदाशा Lord, तो overall ये time आप लोग के लिए बहुत ही अच्छा है, आपके father के life में भी कोई guru आ सकता है, वो भी आपको कोई ऐसा सला परामर्श देश सकते हैं, जिससे आपके life में, आपके overall life में एक बहुत एक positive change आ सकता है, तो I really hope कि ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा है, अगर वीडियो अच्छा लगा है तो please video को like share and subscribe कीजे, and thank you so much for watching my video, तो Capricorn यानी मकर राशियान लगना वालों के लिए आपका 8th house Lord आपके 12th house पे जाड़े, तो most definitely सबसे पहले ये temporary विपरी तराज योगा बन रहा है, तो sudden ups and downs आपके life में आएंगे, और उसको overcome करने के बाद आपको gains and achievement मिलेंगे, अब वो sudden ups and downs क्या होगा, वो depend करेगा आपके particular horoscope के उपर, and आपका current महादर्शा Lord and अंतरदर्शा Lord क्या indication दे रहे हैं उसके उपर, साथी में इस वक्त आप spirituality के साथ connected है, spiritual awakening के साथ connected है, and naturally sign of Sagittarius जो है, वो हमारे spiritual belief system को represent करता है, and वो आपके 12th house में है, तो most definitely इस वक्त आप लोग, आप लोग के spiritual belief system में, आपके religious belief system में, suddenly कोई transformation आ सकता है, क्योंकि इस वक्त मार्स जो है, वो sign of Taurus में है, उनका जो 8th aspect है, वो आपके 12th house of Sagittarius में है, तो कोई ना कोई transformation आएगा, और वो transformation कब आएगा, आइदर जब आप लोग कोई sudden up and down face करेंगे, उसके बाद आएगा, और नहें तो आप लोग हो सकता है, क्योंकि 12th house इस वक्त बहुत जाद है, डॉमिनेटिंग हो रहा है, क्योंकि Mercury 3 December 2022 में, and Venus 5 December 2022 में, आपके 12th house में transit कर च भी predictions दिया है, मैंने, तो क्योंकि 12th house बहुत जादा, इस वक्त transit wise बहुत जादा dominating हो रहा है, तो अगर आपका current महादशा लोड, अंतरदशा लोड, अगर indication दे रहा है, कोई किसी long distance place में traveling करना, तो most definitely इस वक्त long distance place में travel करने के time पे आपको कोई foreign land में, कोई guru या फिर mentor मिल सक सकता है, जिसके साथ communication के बाद, आपके spiritual belief system में, आपके religious belief system में, एक बहुत जादा transformation आएगा, तो ये time आप लोग के लिए अच्छा होना चाहिए, most of the time ये अच्छा होना चाहिए, but obviously, क्योंकि ये एक general transit prediction video है, तो result mostly defend करेगा कि आपका current महादशा लोड and अंतरदशा लोड क् इंडिकेशन दे रहे है, भाई बहुत ज़्यादा का कवई क्यों मुझे घेड रहे है ऐसे, आप रेबाद, चलो, तो I really hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा है, अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजए, and thank you so much for watching my video, Aquarius यानि कुम राशियान लगना वालों के लिए आपका 7th house लॉड आपके 11th house में move कर रहे है, तो most definitely अगर आप लोग business partnership में है, नै तो अगर आपका कोई current relationship है, अगर आप लोग marriage भी है, अगर आप लोग marriage भी है, तो आपके partner के वज़े से, चाहे वो business partner हो, married, यानि आप husband या फिर wife हो, और नै तो अगर आप लोग normally भी किसी partnership में काम करते हो, partnership में है, तो आपके partner के through आपको gains and achievement मिल सकते है, अगर कोई भी partnership में नहीं है, तो अब भी आपको चिंता करने की ज़यरत नहीं है, क्योंकि natural 10th house जो है, वो आप मारे promotion को represent करता है, क्योंकि वो 10th from the 10th house है तो वो परप्राप्ति को represent करता है, वो आपके 11th house of gains and achievement में है, तो most definitely आपके work space में भी आपको कुछ ना कुछ gains and achievement मिलेंगे, देखेंगे कि जो भी boss and authorities है ना, उनके साथ जो आपका communication है, उनके साथ जो आपका relation है, उसमें improvement आएगा इस वक्त, and साथ ही में हो सकता है कि आपके partner के life में भी कुछ ना कुछ positive gains and achievement इस वक्त आए, बट यहापे एक चीज़ होगा कि आपके, क्यूंकि आपके 11th house show है, वो बहुत ही अदा dominating बन रहा है, तो आपके overall money situation में एक transformation आ सकता है, तो हो सकता है कि आप लोग कोई job change करे इस वक्त, but वो depend करेगा कि आपका current महादशा ल community आ रहा है, जिसके वेदे से आपके overall जो भी friend circle है, जो भी professional network circle है and जो money situation है, उसमें positive improvement आ सकता है, अब देखे, क्योंकि यह एक general prediction है, मुझे नहीं पता कि आप लोग का horoscope कैसा है, वो अच्छा है कि वो बुरा है, current situation कैसा है, तो based on that वो transformation अच्छा भी हो सकता है, वो बुरा transit video है, general prediction video है and mostly जो भी benefits है, यानि mercury, venus and sun वो benefits है, तो वो आपके 11th house में है, तो मैं expect करती हूँ कि result mostly अच्छा ही आएगा, but क्योंकि Mars का 8th aspect भी है, तो इस वक्त हो सकता है कि कुछ ना कुछ negative result भी आए, but वो depend करेगा कि आपका current महादशा लौड, अंतरशा लौड, आपके horoscope में क्या-क्या चीजें इंडिकेशन दे रहे हैं, तो I really hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा है, अगर वीडियो अच्छा लगा है, तो इस वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजे, thank you so much for watching my video, मुलाकात होगे, आप सभी लोगों से मेरे अगले वीडियो में आपका 6,000 लॉड आपके 10,000 प्यार है, तो most definitely आपके वर्क स्पेस में आपके बॉस के साथ कोई ना कोई का आर्गिमेंट हो सकता है, sudden ups and downs हो सकता है, कोई ना कोई आपके वर्क सिचुएशन में आपस्टिकल यानि बाधा आ सकता है, कोई enemy अटाक कर सकता है, तो उन लोगो को overcome करने के बाद ही, आपको अपने वर्क स्पेस में gains and achievement मिलेंगे, आपके वर्क स्पेस के अंदर, suddenly कोई transformation याफी changes आ सकता है, अब वो changes positive भी हो सकता है, depending upon कि आपका current महाधाशा लॉड एंड अंदरशा लॉड वो positive हो सकता है, वो negative भी हो सकता है, but I am really hoping कि वो positive हो, क्योंकि transit wise, mostly 3-3 positive planet आपके 10th house पर transit कर रहे है, तो most definitely अगर कुछ problem भी हुआ, तो उसका proper resolution भी आप लोगो को मिल जाएगा, और उसको overcome करने के बाद, आपको आपके वर्क स्पेस में positive gains and achievement मिलेंगे, ओके, साथ ही में, इसी वज़े से थोड़ा सा सतर्क रही है, कि आप कैसे communicate कर रहे हो and अगर कुछ इस वक्त हो सकता है, कि आपको कोईसी और जगह से job offer भी आ सकता है, तो अगर ऐसा ही है, आप लोगो को सोच समझ के decision लेना पड़ेगा, सब कुछ जान लीजे कि उस new company के बाड़ में, आप लोग जान लीजे कि वो अच्छा है, कि वो बुड़ा है, वो आपके अच्छा है कि बुड़ा है, तो इन सभी चीजों के उपर आपको ध्यान देना पड़ेगा, otherwise वो उस चीज के वैसे आप लोग बाद में पस्ता सकते हो, ठीक है, तो I really hope कि आपको इस वीडियो में से बहुत सारे अच्छा-ची इनफोर्मेशन पूले है, अगर आप लोगो आपको इस वीडियो अच्छा लगा है, अगर वीडियो अच्छा लगा है, तो प्रीज वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए, thank you so much for watching my video, मुलाकात होगी, आप सभी लोगों से मेरे अगले वीडियो में तब तक लिए, bye, thank you so much